अस्सलाम वालेकुम जी, आप सबको बहुत बहुत वाली गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel, welcome to one more exciting vlog. और आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है जी मेरे बहुत ही यमी ब्रेकफास्ट से। मैंने सैंडविच बनाया था, ठीक है, चीज़ और अंडे वाला, और साथ में मैंने ली थी चाय। और उसके बाद फिर जो था मैं कमरे में आई तो मैंने देखा कि मेरा जो बेटा है वो कमरे की डस्टिंग कर रहा था। तो मैंने ये क्लिप बेसिकली इसलिए शूट किया था कि बेटा हो या बेटी, हमें थोड़े थोड़े कामों की आदत डालनी चाहिए, ठीक है। इससे उनमें बहुत ज़्यादा अच्छी हैबिट्स डेवलप होती हैं और वो एक मुफीद शहरी और बहुत अच्छे हस्बैंड <laughs> साबित होते हैं फ्यूचर में। तो जी उसके बाद फिर मेरे बेटे ने होमवर्क स्टार्ट कर दिया अपना, और यहाँ पे मैंने इसको बिठाया था कि बेटा बैठ के होमवर्क कर लें। और असल में छोटी एज के बच्चों को आपको पता है लेके बिठाना होमवर्क के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन यहाँ पे मैं ये टिप दूँगी कि अगर आप थोड़ा रिवॉर्ड सिस्टम शुरू कर देना तो ये काम आसानी से बच्चे कर लेते हैं। लाइक अगर आप उन्हें कहें कि अगर आप होमवर्क कंप्लीट करोगे अच्छे से तो I will take you to the park, या उसकी कोई भी फेवरेट चीज़ आप उसको ऑफ़र कर सकते हैं, कोई कैंडी, कोई चॉकलेट। तो यही मैंने किया था, यही स्ट्रेटजी यहाँ पे मैंने इस्तेमाल की थी। और मैंने शावेज़ को कहा था कि अगर आप अपना होमवर्क कंप्लीट करते हो अच्छे से तो आपको चॉकलेट मिलेगा, और अल्हम्दुलिल्लाह उसने बहुत अच्छा होमवर्क कर लिया था। तो आप लोग सुनाएं क्या चल रहा है ज़िंदगी में, और आपके शहरों में, आपके इलाक़ों में सर्दी के क्या हालात हैं। लाहौर में तो अभी तक दूर दूर तक सर्दी का कोई निशान नहीं लग रहा, नो डाउट थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ है, लेकिन जैसे नवंबर का ऑलमोस्ट मतलब स्टार्ट क्या मिड आने वाला है, तो उस तरह से सर्दी नहीं है अभी भी। इवन मैं तो लॉन पहन रही हूँ, लॉन या फिर मतलब जो बारीक कपड़े हैं अभी वही चल रहे हैं। तो शायद इस दफ़ा सर्दी लेट आए, जैसे दिसंबर के एंड में, और फिर देर तक चले, तो let's see कि क्या होता है। अच्छा, एक और बात बड़ी मुझे दुख हुआ देखकर कि लाहौर जो है वो मोस्ट पोल्यूटेड सिटी डिक्लेयर हो गया, मतलब सबसे पहले नंबर पर लाहौर है, then Delhi and then Karachi. तो ये बहुत अलार्मिंग है हमारे लिए, हमारी आइंदा आने वाली जनरेशन्स के लिए, हमारे बच्चों के लिए, कि हमारे बच्चे कैसी फ़िज़ा में अब सांस ले रहे हैं। तो हम सबको इको फ्रेंडली होना चाहिए, हम सबको ऐसे मेजर्स लेने चाहिए, गवर्नमेंट को, हमें एज़ अ सिटीज़न, कि हम अपने बच्चों को एक बेहतर पाकिस्तान और एक बेहतर पोल्यूशन से पाक जो है शहर दे के जा सकें। और इसमें हम सबको अपना हिस्सा डालना है, छोटे छोटे स्टेप्स लेने हैं। तो बस मुझे ये कहना था। उसके अलावा फिर ये हुआ कि हम लोग शाम को जो थे ना क्वेटा टी हाउस पे चले गए। क्वेटा टी हाउस के सिंगापुरियन राइस आजकल हमारे बड़े फेवरेट हुए हुए हैं, तो वहाँ पे हम लोगों ने बस फिर मतलब खाना खाया। उसके बाद फिर इनकी चाय भी बड़ी शानदार होती है, हमने जो है चाय पी। उसके बाद फिर हम लोग घर आ गए, और घर आके फिर मेरे मतलब नाइट रूटीन थी, जैसे ब्रेड लेकर आई थी। अच्छा, मैं ब्रेड फ्रीज़ करती हूँ, यस, मैं ब्रेड को फ्रीज़र में रख देती हूँ। और फिर ये होता है कि जब भी मैंने मतलब नाश्ता बनाना होता है तो एक सेकंड के लिए उसको बाहर निकाल के तो तवे के ऊपर टोस्ट करती हूँ और ब्रेड बिल्कुल ऐसे फ्रेश होती है कि जैसे ना अभी अभी बेक होके आई है। तो बस ये मैं कंटेनर में डाल के वही रख रही थी। उसके बाद मैं जाने से पहले जो है ना सूजी को दूध में भिगो के रख के गई थी, क्योंकि मुझे हानिया के लिए अगले दिन का नाश्ता बनाना था। नाश्ता नहीं मतलब नाश्ते में तो खैर उसने कुछ और खाया था, मैं अपने अगले vlog में डिस्कस करूँगी आपके साथ। लेकिन ये था कि उसके दिन में किसी टाइम के खाने के लिए ना फिर मैंने ये सोचा कि मैं दूध सूजी बना लूँ। और जो छोटे बच्चों की माएँ हैं उनको तो ये रेसिपी का पता होगा, क्योंकि ये माशाल्लाह बहुत हेल्दी और वेट गेनिंग रेसिपी है। तो मैं आपको एक छोटा जल्दी से जो है इसका रिकैप दे देती हूँ रेसिपी का। सिंपली मैंने ये किया था कि देसी घी को गर्म किया था, उसके अंदर एक इलायची डाली थी, थोड़ी सी चीनी डाली थी और जब चीनी जो है वो मेल्ट हो गई तो उसके अंदर जो मैंने दूध में सूजी भिगो के रखी हुई थी वो डाल दी और बस फिर मुसलसल चम्मच चलाती रही और वो डन हो गई। अच्छा, इसमें यह है कि आप जितनी देर ज़्यादा दूध में सूजी भिगोएंगे, जैसे एटलीस्ट दो तीन घंटे, तो वो उतना ही अच्छा बनेगा ये suji ka halwa जो है। और इसमें आप एक अंडा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं हानिया को नाश्ते में ऑलरेडी अंडा दूंगी इसलिए फिर मैंने जो है ना इसमें अंडा ऐड नहीं किया था। अच्छा, जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो parizaad की अगली एपिसोड आ चुकी थी कल रात को, तो मुझे बताएं कि कौन-कौन देख रहा है parizaad। और टू बी ऑनेस्ट मेरा थोड़ा सा इंटरेस्ट जो है ना वो लूज़ हुआ है नुमान एजाज़ के जाने से, क्योंकि नुमान एजाज़ जो है ना माशाल्लाह मतलब ही सच आ टैलेंटेड एक्टर कि बस बड़ी उनकी कमी महसूस हुई मुझे इस एपिसोड में। लेकिन जो है स्टोरी अच्छे से अनफोल्ड हो रही है, सरप्राइजिंग फैक्ट्स हैं, मज़ा आ रहा है ड्रामा देख के। अच्छा, और यहाँ पे जब दूध और हमने सूजी उसमें ऐड कर देनी है तो यहाँ पे हमने बहुत तेज़ तेज़ चम्मच चलाना है और इस चीज़ को इंश्योर करना है कि सूजी के इसमें कोई भी लम्स ना बने। तो यहाँ पे बस आपने जो है ना इसके सर पे खड़े रहना है। और यहाँ पे अब मैं इसका चख रही थी कि मीठा ठीक है, तो बस। और उसके बाद फिर ये है कि इसमें ग्रेजुअली जो है मिल्क ऐड करते जाना है, जो आपको कंसिस्टेंसी चाहिए। ये मैंने इसमें क्या ऐड किया था, अच्छा नट्स पाउडर ऐड किया था। मैं मिक्स नट्स लाई थी, उनको ड्राई रोस्ट किया था और उसके बाद मैंने उनका पाउडर बना लिया था, क्योंकि हानिया छोटी है वो उस तरह से तो भी नहीं खा सकती। तो आपने कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंगली रखनी है। जैसे मैंने छोटी बच्ची के लिए बनाया था, हानिया इस माशाल्लाह वन ईयर ओल्ड, तो मैंने इसको थोड़ा सा पतला रखा था। तो कंसिस्टेंसी जो है वो टोटली अप टू you कि आपने कितना पतला या कितना गाढ़ा करना है। और इसमें ग्रेजुअली जो है दूध ऐड करते रहना है। और जी आज जो है ना इंशाअल्लाह ताला आज या फिर कल मैंने बनवाने हैं शावेज़ के कुछ नाइट सूट्स। और नाइट सूट्स जो है इस दफ़ा मेरा ये दिल है कि मैं ख़रीदने की बजाय, मतलब बने बनाए किसी ब्रांड से लेने के बजाय मैं कपड़ा लेकर और उसको स्टिच करवाऊँ। तो इंशाअल्लाह ताला अगर आज मैं कपड़ा लेकर आती हूँ, और साथ ही साथ मैंने हानिया के भी कुछ जो है ना घर में पहनने के लिए रूटीन के कपड़े लेने, और वो भी स्टिच करवाने हैं बेसिकली ख़ुद से कि फ़्रॉक्स और साथ में ट्राउज़र्स जो है ना वो घर में पहनने के लिए मैं स्टिच करवाऊँगी इंशाअल्लाह ताला। तो अगर मैं आज लाती हूँ तो मैं आपके साथ आज भी प्रिंट्स शेयर कर दूँगी और अगर कल गई तो फिर भी मैं अपने नेक्स्ट vlog में जो है ना उनके कपड़ों का आपके साथ जो है रिव्यू और किस प्राइस रेंज में मिले वो मैं सारे शेयर करूँगी। तो आप लोग बताएं, आप लोगों ने अपने सर्दियों के कपड़े निकाल लिए हैं? सर्दियों के कपड़ों से याद मुझे ये आया कि मैंने अभी तक कपड़े नहीं निकाले, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि मैं अभी लॉन ही पहन रही हूँ, लेकिन वैसे मेरा अब दिल हो रहा है कि मैं इस वीकेंड पे जो है ना इंशाअल्लाह ताला ये भी काम निपटा लूँ, क्योंकि बच्चों के मैं सर्दियों के कपड़े निकाल चुकी हूँ और सिर्फ़ मेरे और मेरे हस्बैंड के रह गए हैं, तो वो इंशाल्लाह होपफुली इस वीकेंड पे मैं ये काम कर लूँगी। और उसके अलावा ये देखेंगे इसमें अब उबाल आना शुरू हो गए, तो it is almost done now. ये देखें सूजी बहुत अच्छे से इसमें पक चुकी है। और बस ये है कि आपने ये जो ऑलमोस्ट सात से दस मिनट लगते हैं, तो बस ये फिर जो सात से दस मिनट है ना, ये आपने चूल्हे पे खड़े होके ही पकाना है, क्योंकि अदरवाइज़ नीचे लगने का भी ख़तरा है। अगर सूजी ज़रा सी भी ओवर कुक हो जाए तो उसकी आपको पता है एक बड़ी तेज़ सी स्मेल आ जाती है खाने में, तो बस ये है। अच्छा, उसके बाद एक vlog जो है कमिंग vlog में मैं ये भी देख रही हूँ कि मैं बच्चे के खाने के हवाले से कुछ बातचीत करूँ कि हानिया जो है वो पूरे दिन में क्या खाती है, क्योंकि इससे ये होगा कि जो अभी हमारी नई माएँ हैं उनको आइडियाज़ मिल जाएंगे, या इवन जिनके बच्चे थोड़े बड़े भी हैं उनको भी आइडियाज़ मिल जाएंगे। असल में होता ये कि हमें ऑलमोस्ट सबका ही पता होता है रेसिपीज़ वगैरह का, लेकिन जब हम किसी को देखते हैं तो एक तो ये कि हमें मोटिवेशन मिल जाती है और सेकेंडली ये है कि वो रेसिपी रिकॉल हो जाती है जी। उसके बाद फिर क्योंकि आटा गूंदा हुआ ख़त्म हुआ हुआ था तो बस यहाँ पे फिर मैंने कहा कि मैं डो बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह नाश्ते में पराठे बनने होते हैं। और ये जो है डो, अभी तो मैं वैसे सिल्वर का बर्तन है जिसमें बना रही हूँ, लेकिन ये प्लास्टिक के बर्तन में भी बन सकती है। और मुझे कुछ लोगों ने, मेरे व्यूअर्स ने ये कहा था कि मैं डो पूरी बना के दिखा दूँ, पूरा मतलब प्रोसेस शेयर करूँ, तो इसलिए फिर मैंने कहा कि मैं क्योंकि आटा गूंद ही रही हूँ तो चलिए आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ। अच्छा, इसमें जो है ना शायद शायद मैं कंफर्म नहीं हूँ, मे बी पहली दूसरी दफ़ा आपसे उतना अच्छा ना गूंदा जाए, क्योंकि ज़ाहिर है with the passage of time practice makes a man perfect. तो अगर आप एक दो दफ़ा प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छा आटा गूंदा जाएगा। और ये यहाँ पे मेरी हेल्पर जो है वो बड़ा इश्तियाक से देख रही थी कि आप ये किस तरह से आटा गूंदा जा रहा है। तो इसमें यह है कि आपने पानी ग्रेजुअली ऐड करना है, जज्बाती होकर शुरू में पानी ज़्यादा नहीं डाल देना, अदरवाइज़ जो आपकी डो है वो पतली हो जाएगी और फिर उसको मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा। तो बस थोड़ा थोड़ा आटा, थोड़ा थोड़ा आटा नहीं, थोड़ा थोड़ा पानी आपने मिक्स करते रहना है और बड़ी ज़बरदस्त सी डो तैयार हो जाती है। और इसमें हार्डली जो टाइम है वो पाँच मिनट लगते हैं।
तो बस ठीक है मतलब हाथ से भी लोग गूंद सकते हैं, लेकिन मुझे ये लगता है कि आप ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं तो क्यों ना बनाएं, ठीक है। और इसमें कोई इतना ज़्यादा हैसल नहीं होती या बर्तनों का भी नहीं होता। और ये जो है मैं सारे आटे को जो थोड़ा खुश्क रह गया था उसमें उसको रोल कर रही हूँ, अच्छे से टॉस कर रही थी। और उसके बाद फिर हम दो तीन मिनट के लिए इसको करेंगे। और अभी आप देख लीजिएगा डो की फ़ाइनल लुक कि बिल्कुल ठीक बन गया था। इसके बाद आपको इसको हार्डली दो या तीन मिनट जो है ना बस हाथों से सेट करना पड़ता है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त सा जो है आटा हमारा तैयार हो जाता है। और अभी मैं आपको ये दिखाती हूँ कि ये किस कदर सॉफ्ट बना है और इसमें कोई लम्स नहीं है। ये देखें, ये बहुत अच्छा आटा बन गया था। और इसके बाद क्योंकि बर्तन मैं ऑलरेडी वॉश कर चुकी थी तो बस अब मैंने जो लहसुन अदरक का पेस्ट बनाया था ना वो मैंने अब शॉपर से निकाल के तो ज़िप लॉक बैग में उसको जो है वो शिफ्ट करना था। तो बस मैं अब यहाँ पे यही कर रही हूँ। और अच्छा ये जो है ना लहसुन अदरक का पेस्ट, इसकी आपको शायद थोड़ी सी ग्रीन नज़र आ रहा हो कलर, तो ये इसलिए है क्योंकि जिन मतलब व्यूअर्स ने मेरा पहला vlog देखा है उनको पता होगा कि मैंने इसमें सब्ज़ मिर्चें भी ऐड की थी, तो इसलिए ये थोड़ा सा ग्रीनिश है। अदरवाइज़ इसके टेस्ट में और इसके कलर में, अरोमा में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आएगा। चाहें तो आप लोग आजमा के देख लें। तो बस जनाब ये थे मेरे आज के छोटे मोटे से काम। और अब मैं आपसे चाहती हूँ इजाज़त, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।